नमस्कार बच्चों, आज के वीडियो में हम देख रहे हैं नेपोलियन बोनापार्ट एक सम्राट के रूप में किस प्रकार उसने अपने समय के शक्तिशाली राज्यों को घुटने टेकने के लिए मजबूर किया। सम्राट बनने के पश्चात उसने सर्वप्रथम ऑस्ट्रिया पर आक्रमण किया। सम्राट बनने से पूर्व भी ऑस्ट्रिया को वो परास्त कर चुका था और उसके साथ उसने कैम्पो फोर्मिया की संधि संपन्न कर ली थी। जब नेपोलियन सम्राट बन गया तब उसने ऑस्ट्रिया पर आक्रमण किया, ऑस्ट्रिया को परास्त किया और ऑस्ट्रिया को परास्त करने के पश्चात इंग्लैंड के साथ उसका एक युद्ध हुआ जो ट्राफलगर का युद्ध कहलाया। इस युद्ध में नेपोलियन पूरी तरह से परास्त हुआ। ऑस्टरलिट्ज का जो युद्ध हुआ इंग्लैंड के साथ, उसके पश्चात नेपोलियन आगे बढ़ा, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना पर अधिकार किया और जब ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना पर अधिकार किया गया तो ऑस्ट्रिया ने सहायता के लिए रूस को आमंत्रित किया। ऑस्ट्रिया और रूस की संयुक्त सेना ने ऑस्टरलिट्ज नामक स्थान पर नेपोलियन की सेना का सामना किया और इसमें फ्रांस के सम्राट नेपोलियन ने ऑस्ट्रिया और रूस की सेना को हरा दिया। ऑस्ट्रिया ने फ्रांस के साथ प्रेसबर्ग की संधि संपन्न की। प्रेसबर्ग की संधि ऑस्ट्रिया और फ्रांस के मध्य हुई। इसके पश्चात नेपोलियन ने इटली पर अपना प्रभाव स्थापित किया। प्रशा के साथ उसके दो युद्ध हुए, जेना ओवर स्ट्रीट के युद्ध, और फिर हम देखते हैं कि उसने रूस के विरुद्ध अभियान किया। रूस के विरुद्ध अभियान करने का उसका जो कारण था वो ये था कि ऑस्ट्रिया से जब उसका युद्ध हो रहा था तब रूस ने उसकी ऑस्ट्रिया की सहायता की थी। ऑस्ट्रिया रूस के सम्राट इस समय अलेक्जेंडर प्रथम थे। टिलसिट की संधि रूस को परास्त करने के पश्चात की गई और इसमें इस संधि के माध्यम से नेपोलियन बोनापार्ट ने यूरोप को आपस में बांट लेने का निर्णय किया तथा रूस से ये आश्वासन भी ले लिया कि वो इंग्लैंड से उसके सामुद्रिक अधिकार त्यागने के लिए कहेगा और फ्रांस से संधि करने के लिए इंग्लैंड और फ्रांस के मध्य यदि कोई संधि होती है तो रूस उसकी मध्यस्थता करेगा। इसके पश्चात उसने प्रशा के साथ संधि संपन्न की और प्रशा के बाद उसने प्रशा के पश्चात उसने स्पेन के विरुद्ध अभियान किया। स्पेन से युद्ध के कारण बच्चों हमने कल देखे, एक समृद्ध स्पेन उसकी आँखों में खटक रहा था। यहाँ पर बुर्बा वंश का शासन था, जिसे नेपोलियन समाप्त करना चाहता था और यहाँ का जो शासक था चार्ल्स चतुर्थ, वो अयोग्य था, इसलिए नेपोलियन इस पर अधिकार करना चाहता था। परिस्थितियाँ भी उसके अनुकूल थी, राज परिवार में आपस में फूट थी। उसने अपने भाई जोसेफ बोनापार्ट को स्पेन का सम्राट बना दिया। इस कार्य से स्पेन की जनता क्रोधित हो गई और नेपोलियन तथा उसके जो भाई था जोसेफ, उसके विरुद्ध राष्ट्रीय आंदोलन का ध्वज फहरा दिया। राष्ट्रीय आंदोलन इतना तीव्र था कि उसका भाई जोसेफ घबराकर स्पेन छोड़कर भाग गया। स्पेन के राष्ट्रीय आंदोलन ने इंग्लैंड को यूरोप की धरती पर पैर टिकाने का अवसर दिया। इंग्लैंड ने स्पेनिश जनता की सहायता की और जो इंग्लैंड का सेनापति बन के आया वो था आर्थर वेलेजली। संपूर्ण स्पेन में फ्रांसीसी सेनाओं को पराजित किया गया। जब जब फ्रांस की सेनाएँ पराजित होती गई, नेपोलियन और अधिक सेनाएँ भेजता गया, लेकिन इसके बावजूद भी फ्रांस जो स्पेन का संघर्ष था वो विराम लेने को तैयार नहीं था। स्पेन को के राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलने के लिए उसे एक बहुत बड़ी सेना स्पेन में रखने के लिए विवश होना पड़ा। इसलिए नेपोलियन ने स्वयं कहा है कि स्पेन नेपोलियन के लिए एक जहरीला फोड़ा सिद्ध हुआ। काफ़ी समय बाद स्वयं नेपोलियन ने स्वीकार किया कि स्पेन का मामला ही मेरे नाश का मुख्य कारण था। मैं मानता हूँ कि स्पेन के संबंध में मैंने बहुत बुरे ढंग से आचरण किया। अब बच्चों हम देखेंगे मास्को अभियान। नेपोलियन का मास्को अभियान किस तरह का था।
नेपोलियन की महाद्वीपीय व्यवस्था जो हमने पढ़ी थी, उसमें रूस को फ्रांस का शत्रु बना दिया, क्योंकि नेपोलियन तो जहाँ भी फतेह करता, उनसे एक ही शर्त रखता कि आपको मेरी महाद्वीपीय व्यवस्था माननी पड़ेगी। महाद्वीपीय व्यवस्था का अभिप्राय है कि इंग्लैंड से किसी भी प्रकार का व्यापार नहीं करना, ये किसी भी राज्य के लिए संभव नहीं था। और इसके अलावा और भी अन्य कारण थे जिसके कारण दोनों की मैत्री टूट गई। बच्चों, हमें ये जानकारी रखनी चाहिए कि हमने इससे पहले भी पढ़ा कि रूस के विरुद्ध उसने अभियान किया था और एक टिलसिट की संधि करी थी। उस संधि के माध्यम से दोनों में विराम हो गया था। तो फिर कौन से कारण थे जिसके कारण उसे पुनः मास्को अभियान करना पड़ा? जो इसकी महाद्वीपीय व्यवस्था थी, इससे रूस के लोग संतुष्ट नहीं थे और वो क्योंकि इंग्लैंड से व्यापार का बंद होना उनको मुनासिब नहीं लग रहा था। इसके अलावा जो जार था अलेक्जेंडर, नेपोलियन की मैत्री से जो कुछ लाभ मिलना था वो मिल चुका था। अब उसे और कोई अधिक लाभ की उम्मीद भी नहीं थी, इसलिए उसने नेपोलियन की महाद्वीपीय व्यवस्था का सख्ती से पालन नहीं किया। इससे नेपोलियन क्रोधित हो उठा और उसने रूस पर आक्रमण करने का निश्चय किया। और रूस के बारे में बच्चों ये विख्यात है कि वहाँ छोटी सेनाएँ परास्त हो जाती है और बड़ी सेनाएँ भूखे मर जाती हैं। नेपोलियन इस सत्य से अच्छी तरह वाकिफ था। उसने एक विशाल सेना तैयार की और सैनिकों की जो संख्या थी वो वो थी छः लाख। इतनी बड़ी सेना के लिए पर्याप्त मात्रा में साधन ले जाना संभव नहीं था। मई 1812 में सारी तैयारियाँ पूरी कर ली गई। 24 जून को अभियान किया गया। अपनी परंपरागत शैली के अनुसार रूस की सेनाएँ दिन प्रतिदिन पीछे हटती गई, नेपोलियन की सेनाएँ आगे बढ़ती गई और इसी का परिणाम ये निकला कि जो रूस की सेनाएँ थी, जैसे जैसे वो पीछे हटती, अपने साथ अपने खेतों को, खलियानों को जलाती हुई चलती जाती, ताकि शत्रु को अन्न और घास भी न मिल सके।
अब देखिए बच्चों, मई 1812 में उसने अभियान किया था। मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। 14 सितंबर को नेपोलियन की सेनाएँ मास्को पहुँची। 22 अक्टूबर तक वो वहीं रही और इस समय और इस समय तक सबसे अधिक कठिनाई ये हुई कि प्रतिरोध का सामना कहीं नहीं करना पड़ा। रूस की कड़कड़ाती सर्दी ने उसके सैनिकों को मौत के घाट उतारना प्रारंभ कर दिया। घास के अभाव में घोड़े मरने लगे। मास्को से रवाना होते ही रूसियों ने फ्रांसीसियों पर जोरदार आक्रमण कर दिया। हजारों सैनिक रोज मरने लगे। जो बचे हुए थे उनको भरपेट भोजन भी नहीं मिलता था। इस प्रकार नेपोलियन को बहुत सारी कठिनाइयाँ उठानी पड़ी। नेपोलियन अपनी विशाल सेना में से केवल बीस हजार सैनिकों को वापस लेके आया, अर्थात पाँच लाख अस्सी हजार सैनिक उसके मारे गए। किसी प्रकार का भी उसे लाभ नहीं हुआ। रूस के हाथों नेपोलियन की दुर्दशा की कहानी सुनकर दूसरे देशों में जोश भर गया और उन्होंने नेपोलियन के विरुद्ध हथियार उठा लिए। तो बच्चों, ये था नेपोलियन का मास्को अभियान जो हमने विस्तार से पढ़ा। और इस मास्को अभियान में नेपोलियन की एक विशाल सेना बिना किसी युद्ध किए, बिना किसी प्रतिरोध के, केवल अब नेपोलियन की महत्वाकांक्षा के कारण मारी गई। छः लाख सेना नेपोलियन लेके गया था और जब मास्को से लौटा, मई में गया था और अक्टूबर तक सेनाएँ वहीं रही, यानी कि छः महीने सात महीने तक सेना में से केवल बीस हजार सैनिकों को लेके वो वापस आया। इसके बाद हम देखते हैं लिपजिंग का युद्ध। मास्को अभियान के तुरंत बाद यूरोप की कुछ शक्तियों ने चौथी बार फ्रांस के विरुद्ध गुट बनाया। इस गुट में कौन-कौन था? इंग्लैंड था, ऑस्ट्रिया था, प्रशा था और रूस था। इंग्लैंड के सेनापति वेलिंगटन ने स्पेन में फ्रांसीसी सेनाओं को परास्त कर दिया था। जोसेफ बोनापार्ट स्पेन छोड़कर भाग गया था। इधर आस्ट इधर अक्टूबर 1813 में रूस, ऑस्ट्रिया और प्रशा ने लिपजिंग के युद्ध में नेपोलियन को बुरी तरह से परास्त करके राइन नदी के उस पार खदेड़ दिया। चार दिन तक चलने वाला ये युद्ध राष्ट्रों के युद्ध से जान, राष्ट्रों के युद्ध के नाम से जाना गया और इसके बाद भी गुट के सदस्यों ने नेपोलियन को समझौते के लिए आमंत्रित किया, परंतु नेपोलियन ने उनके प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया। रूस और प्रशा की सेना पेरिस में घुस गई। नेपोलियन को बंदी बना लिया गया और उसे एल्बा द्वीप पर भेज दिया गया। उसकी सम्राट की उपाधि कायम रखी गई। एल्बा द्वीप का स्वतंत्र शासन भी उसे सौंप दिया गया। इसके पश्चात उसने वाटरलू का युद्ध किया। वाटरलू का युद्ध इतिहास में विश्व विख्यात युद्ध के नाम से जाना जाता है और ये युद्ध 18 जून 1815 को वाटरलू के मैदान में हुआ। नेपोलियन की पराजय के बाद मित्र राष्ट्रों ने बुर्बा वंश के जो शासक था लुई अठारहवां, उसको फ्रांस का सिंहासन पर बिठाया और उसके साथ एक अस्थायी संधि कर ली। इधर नेपोलियन एल्बा द्वीप पर भी शांत नहीं रहा, वो भागकर फ्रांस आ गया। फ्रांस की जनता और सैनिकों ने उसका जोरदार स्वागत किया। लुई अठारहवां फ्रांस छोड़कर भाग गया। नेपोलियन पुनः फ्रांस का सम्राट बन गया। मित्र राष्ट्रों ने तत्काल उसके विरुद्ध युद्ध छेड़ दिया। वेलिंगटन अपनी सेना के साथ प्रशियन सेनापति ब्लूचर से मिलने के लिए चल पड़ा। ऑस्ट्रियन सेना भी राइन की तरफ़ बढ़ने लगी। नेपोलियन ने अपने शत्रुओं को आपस में मिलने से पहले अलग अलग पराजित करने की योजना बनाई। सर्वप्रथम उसने प्रशा के जो सेनापति था ब्लूचर, उसको परास्त करने का पराजित किया और उसके बाद उसके सेनापति ने वेलिंगटन को रोकने का असफल प्रयास किया। वाटरलू के मैदान में वेलिंगटन और नेपोलियन के मध्य घमासान युद्ध हुआ। नेपोल, वेलिंगटन की सेनाएँ पस्त हो चुकी थीं। ठीक समय पर प्रशा का सेनापति ब्लूचर अपनी सेना सहित वहाँ पर आ गया, जिससे युद्ध का पासा ही पलट गया। नेपोलियन की सेना के पैर उखड़ गए और वो परास्त हो गई। नेपोलियन वहाँ से पेरिस भाग गया, लेकिन पेरिस की जनता ने इस बार नेपोलियन का साथ नहीं दिया। नेपोलियन ने अमेरिका भागने की योजना बनाई, परंतु अंग्रेज़ों के हाथों में पड़ गया और उसे बंदी बनाकर सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया गया। छः वर्ष बाद 1821 में आधुनिक संसार के इस महान विजेता और रणकुशल सेनानायक की मृत्यु हो गई। इस प्रकार बच्चों, हमने आज के वीडियो में ये देखा कि नेपोलियन ने सम्राट के रूप में क्या-क्या उपलब्धियाँ हासिल करी।